Hello guys, welcome to another blog. ये जो लोकेशन देख रहे हैं ये मेरा village है, ठीक है ना। और ये जो मेरा पीछे तरफ़ पौधा देख रहे हैं, केला का पौधा, ये मैं लगाया, मैं खुद लगाया था और इसमें फल आना शुरू हो चुका है। तो आपको दिखाऊंगा कैसे फल आया है इसमें। देखिए दोस्तों, ये फल आना शुरू हो चुका है और एक ठो पौधा में ही फल आया है और बाकी का पौधा और भी है यहाँ पे। केला का पौधा और भी दूसरा दूसरा एरिया में मैं लगाया हूँ। ये एक, फिर आगे में और है, इधर देखिए आगे में और एक, ठीक है। तो ये सब में तो कीड़ा वगैरह लग गया था, तो कीड़ा का वजह से पत्ता देख सकते हैं कैसा हुआ है। और थोड़ा देर पहले ही बारिश हुआ था, अभी जो मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ उसका थोड़ा देर तो पानी सब लगा हुआ है। और उधर आगे देखिए, उधर भी एक पौधा है। ये थोड़ा मैं दूर में लगाया हूँ पौधा, देख सकते हैं ये तो काफ़ी अच्छा बढ़ रहा है, इसका पत्ता सब में कीड़ा वगैरह नहीं लगा है। और इधर बीते साल ही लगाया था, बट ये बढ़ नहीं सका है। इसमें खाद सब थोड़ा डालना पड़ेगा। और इधर देखिए, इधर मैं लौकी लगाया हूँ, ठीक है। और लौकी लगाया था, काफ़ी बड़ा हो चुका है लौकी। और इसमें मचा बनाया हूँ, मचान हिंदी में बोलते हैं, ठीक है ना। और ये जो देख सकते हैं इसको मचान बोलते हैं, ठीक, ओके। तो देख सकते हैं इधर बनाना का पौधा है और इसको जो छोटा छोटा पौधा निकलता है उसको निकालने के लिए कैसा करना पड़ता है आप लोग को देख सकते हैं। इधर साइड पे इसको खोदना पहले पड़ता है, उसके लिए दो ठो टूल यूज होता है। मेनली ये कोदल बोला जाता है, ठीक है। ये कोदल कोदल है, इसे यूज किया जाता है और एक फावड़ यूज किया जाता है। तो फावड़ देख सकते हैं, इसको फावड़ बोलते हैं, ऐसा सीधा रहेगा, ठीक है। इसको यूज किया जाता है। और मैं निकाला हूँ, देख सकते हैं दो ठो छोटा छोटा पौधा निकाला हूँ, ठीक है। पहले क्या किया जाता है, कोदल से इसको साइड से खोदा जाता है, फिर देख सकते हैं इधर इसे पहले साइड से खोद देंगे, फिर फावड़ से, ठीक है, ये फावड़ है तो फावड़ से इसको साइड से कटिंग करेंगे, ठीक है। ऐसा साइड से कटिंग करके निकालना पड़ता है।